क्या सत्ता में रहने वाले लोग मदवस्त हाथी के तरह हो जाते हैं जो बिना पिलेवान का वो कहीं भी तोड़ फोड़ करना प्रादम कर देते हैं मदवस्त हाथी की बात मैं आपको आज बताने जा रहा हूं कि सत्ता में रहने वाले लोग कुछ नहीं समझते जो मन में आता वो कर देते बाद में उसका पड़ी नाम जो भी हो दोस्तों आप मोटिवेशनल चैनल बाई बी एन वाई खबर इखबर देख रहा हैं मैं बिवेका नंजादर उत्तर परदेश के समाजवादी पार्टी के गड़ावर नेता बड़े नेता कहें जाने वाले आजम खां सांसद हैं बरतमान में और उनके पुत्र अब्दुल्ला आजम विधायक है यूपी में नौ बार आजम खां विधायक बने कई बार स्रकार में मंतरी रहे और समाजवादी पार्टी में उनकी अच्छी पूछ और पकड़ है पिछले दिनों जोहर इंवर्सिटी में मदरसे की किताब चोड़ी की पाई गई छापा मारी हुआ किताब बड़ामत हुआ उसके बाद अब्दुल्ला आजम उनके बेटा को हिरासत में लिया गया बाद में छोड़ दी गई फिर समाजवादी पार्टी ने अंदोलन किया और कई लोग गिरखदार किये गए जहर इनवर्सिटी के बाद आज अब्दुल्ला आजम के नाम से यानि आजम खान का हमसफर रिसॉर्ट रामपुर में है जिस रिसॉर्ट पर भी आज बुल्डोजर चला पुलीस का और प्रसासन का काफी पुलीस की तादाद थी और बुल्डोजर से रिसॉर्ट के चार दिवारी को ठा दिया गया इसलिए कि कहा जाता है प्रसासन के द्वारा जीलपदा दिकारी के द्वारा की रिसॉर्ट और सरक के बीच नाला की जमीन है जिसमें नाला बनी हुई थी और नाला को अतिकरमन कर अबाइद रूप से आजम खाने कवजा कर रिसॉर्ट का दिवाल दे दिया जो अस्पश्ट रूप से दिवाल तूटने के बाद बड़ा सा नाला दिखाए पड़ता जो आप देखेंगे इसलिए मैंने कहा कि क्या सत्ता में रहने वाले लोग मदमस्त हाथी की तरह हो जाते हैं जहां पर रखते वह उसका कब्जा हो जाता जहां खड़े हो जाते उनीका हो जाता और जो मन में आता वही करते तो आजम खां की मुश्किलें बढ़ती नजरार ही है रिसोर्ट की जो दिवाल थी उसके अंदर नाला को अतिक्रमन करके अंदर कर लिया गया था जो बड़ा सा नाला है ऐसा कहा जाता है हजार स्कॉाइर फिट की नाला को अबाइद कब्जा आजम खां न किया अब तक आजम खां पर बहुत सारे कैसे सोच चुके हैं जीला पदादिकारी ने बताया कि बुल्डोजर से तोड़े जाने का जो भी खर्च है सारा खर्च आजम खां से वसूल किया जाएगा छती पूर्ती वसूल करी जाएगी खर्च वसूल करी जाएगी कई बार उन्हें नोटीज दी गई थी कि आप खाली कर दें लेकिन उन्होंने संतुष्टी जनक जवाब नहीं दिया ऐसा माना जा रहा है और इसी चर्चाएं आम है कि योगी सरकार जो भाजपा सरकार के नुमाइंदे हैं आजम खां पर नकेल कसने के लिए आजम खां की सारी कमियों और अबाइद कबजा अबाइद निर्मान गलत कामों का काला चिट्था निकाल कर उन पर नकेल कसने की तैयारी कर चुके हैं और पिछले दिनों जौर इंवर्सिटी अब रिसॉर्ट का दिवाल पता ने क्या क्या आजम खांने गलती करी है सत्ता के मदमस्ती में अब धीरे धीरे खुलना परारम हो चुका है अब ये राजनिती की कहानी हो चुकी है कि जब आप सत्ता में रहो तो आपकी गलती निकाल कर आप पर हमला करूँ मैं जब सत्ता में रहो तो फिर मिरूँ मैं दूसरों पर हमला करूँ यह परंपड़ा चल सी गई है 14 लेके अब तक चल रही है एक दूसरे को पचारने की परंपड़ा जो जहां गलती करे मौका मिले उससे पठकनी दो आगे बढ़ो तो अब समाजवादी पार्टी के सरकार रही नहीं और समाजवादी पार्टी के सांसद आजम खां जो इस बार जया पर्दा को हडा कर चुनाओ जीते और इस ओठ की दिवाल तूटी जो और इन्वर्सीटी में शापा मारी हुआ चूड़ी के मुकदमा दर्ज किया गया यह जिला पदादिकारी ने कहा कि यह सिकाइट मिली थी लेकिन इस पर आप कह सकते हैं कि सिकाइट क्या मिली होगी चुकि गद्दावर नेता थे सरकार समाजवादी कि थी सरकारों में पकड़ थी नाले के कबजा के बाद भी सरकार के नुमाइंदे थे परसासनिक पदादिकारी हाथ लगाने से डरते होंगे लेकिन योगी जी की सरकार आने के बाद उनके आदेश के बाद परसासन ने हाथ लगाया और अबाइद कबजा से मुक्त नाले को कराया भूमी कबजा भूमी माफिया के सुची में भी आजम खान का नाम परसासन ने डाल लगा है अब कई मुश्किलों का सामना आजम खान को करना पड़ेगा यह आजम खान के लिए कठिन घड़ी कही जा सकती है दोस्तों मेरा यूटूब चैनल आप देख रहा हैं अगर आप नए हैं और पहली बार आए हैं तो मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब कर ले लाल बटन वेल दवा कर जो फ्री है साथी साथ इस वीडियो को सेर करें और कॉमेंट बॉक्स में जाकर कॉमेंट लिखना न भूलें और लाइक जरू कर दे धन्नवाद